अलो गुड आफ्टरनून एवरीवन हमने जो हमारा मद्यपेदेश में खनीज है वो कम्प्लीट हो गया था टोपिक और किसी के ऐसा डाउट था कि जो कोईले का उत्पादा ने उसमें कौन सा इस्थान है तीसरा इस्थान है न मद्यपेदेश का पर मैंने अभी देखा तो 2022 के अनुसार चोथा ही इस्थान है मद्यपेदेश का और यह जो हमारा 2022 का MPPSC का प्री हुआ था उसमें भी यह कौश्चन पूछा गया था और इसमें भी आयोग ने इसका अंसर चोथा बताया है ना तो नो डाउट जो भी मैं आपको फेक्ट्वल डाटा दे रही हूं वो सही होगा मैं इसको ओफिसियल वेबसाइट से ही देख रही हूं ना कि मैं मैं आपको कुछ मैं चक्रिसी के आधार पर एंधर सेमेंट के आधार पर इसे परिगिगे अनुसार्ड जिडिप्तर ऋ मैं भी प्यद्धिक हैं तो कितने पर्संट हिस्सेदारी रही 46.98 इस्सेदारी है ही है मतलब आप जो MPa क्या है क्रिशी प्रदान राज्ज है क्रिशी जादा होती है यहां पे तो कितनी हिस्सथारी है GDP में 46.98% हिस्सथारी यह है 2020 और 2021 के अनुसार है अगर हम इसको 2019 19 और 20 की अनुसार देखे पहले कितल even थे थी थी 259 फरसेंट से लाशि थी मतलब आप आप आपको पता कि हिस्से दारी क्या हुई बड़ी हैंना क्या हुई रहा है हफाना और दूसरे उननिस और बीस में कितनी थी 39.73% हिस्सेदारी थी मतलब जो वी निर्मान चेतर में हिस्सेदारी क्या हुई है कम हुई है पुर्ट टिव्टेज鼻 चेटर में इसको क्या बोलतें सेव्चेतर और तीसरे चेट को क्या बोलतें सेव्चेटर क्रिसी नकवी नकवी डूलतें सबसे पहले सबसे में सबसे बढ़ोत्री वहीं बागी दोनों चेत्रों में क्या गिरावट आई बीनिर्मान चेट्र में भी और सेवा चेट्रों में इस ओधरंगों देख लेफार्न दहिता दहात दौसक्ति दिया और भारत न 137ड़ अकों धनित क कड़ी कड़ी है जंद सबसे पहले जीन हम की अध सब्सक्राइब कर देख लेते हुआ तो चार भागों में विवाजित किया एक तो विक्सित जिले कर दिया ना ताकि हम यह विवाजन किया गया ताकि जो ओदोंगी छेत्रे उनका विकास हम कर सके ना इसलिए यह विवाजन किया गया सबसे पहले विक्सित जिले दूसरा है पिछडे जिले सामिल किया गया और पिछ़ड़े गा सेड़ा गथ ही चार बगों भगों इन्डिवाइट किया अब bonord of G इसमें अगर विक्षित जिल्य की बात करें तो 5 जिल्लों को सामिल किया गया जबसे पहला हमारा अपको याद रखने की जरूँत नहीं थी आपको बस दिक्सिक जिले यादуем्हीं जरू होते हैं कि बिखसे जिलों में कितने जिलों को सामिल किया गया है तो पांच जिलों को सामिल किया है जिसमें भोपाल है वालियर है इंदोर है जवर्पुर और कटनी को सामिल किया है और पिछणे जिले में क्या देवास है होसलावाद खंडवा मनसोर मुरेना रतलाम तो आप इसको याद भी रख सकते हैं कि वेतुल है और सीहोर को सामिल के और गाह सेडी के अंतरगत हैं बाला खाट आजाएगा आपका बींड आजाएगा च्छतरपूर है दमो है धतिया है धार गुना झाबुआ खरगोन बढ़वानी बढ़ना और भी अन्य जिले हैं हाना अब हम यह देखते हैं कि केंद्र सरकार द्वारा कि ओद्धूगिंगी च्छेत्रों को स्व्यक्रती प्रदान के लिए तो छे ओद्धूगिंगी क्षेत्र गोला वो देखते हैं सबसे पहले पिठांपुर यह कहां पर भार के आंतार यह इंदॉर yยआ कग से तो मुझां को चिसे कहां इनानत्रता है। मेगनगर मेगनगर किसके अंतर आता है जाबुआ के अंतर गये और लास्ट है पीलू खेड़ी यह किसके अंतर गयता है राजगर के अंतर गये मैं आपको अच्छे से यह बता देती हूं फिकिए बहुत इंपोर्टेंट है सबसे पहले क्या हमने पड़ा पीधंपूर कि पीधंपूर यह कहां पे धार में आता है ना धार इंदोर में उसके बात है पुरेना पुरेना हमारा कहां जाएगा पन्ना में आ जाएगा यह फार्स सेकिंड थाठे क्या है मेग नगर मेग नगर कहां पे आ जाएगा जाबूँआ मैं पीलु खेड़ी पीलु खेड़ी कहां पे आ जाएगा राजगर में और पांचवा कुन से हमारा मनेरी मनेरी मनला में आ जाएगा मालनपुर कहां पर बिंड में यहां पर सबसे कम बढ़ता होती है अग्जाम में बहुत इन्पॉर्टेंट कोर्षिन है और दोक सक ही कॉर्षिन बनते ही यह तो है नगoby सब सनते जैसे आपको जो एच clean क्चेत रहें वह तो आपको याद करना ही है क्यां एक आपको होदोर्ए कि पीदु मींत पर का ओपर याद सबतीता है कि प्पड़ की परर यादि यहाद हि